हेलो क्लास, आज हम पढ़ेंगे तिथियों का मतलब। अगर कोई तुमसे तिथि के विषय में पूछे तो शायद उस दिन की तारीख, माह, वर्ष जैसे कि 2000 या इसी तरह का कोई और वर्ष बताओगी, जैसे 2017, 18, 19, 20, ये सब तुम बताओगी। वर्ष की यह गणना ईसाई धर्म प्रवर्तक ईसा मसीह के जन्म की तिथि से की जाती है। अतः दो वर्ष कहने का तात्पर्य ईसा मसीह के जन्म के 2000 के बाद से है। आज आपका ये ईस्वी और ईसा का कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा। 2000 कहने का तात्पर्य ईसा मसीह के जन्म 2000 बाद के, यानी आज क्या चल रहा है, 2020 चल रहा है, यानी कि ईसा मसीह के 2000 2020 के बाद का समय, क्योंकि हम ईसा मसीह के जन्म को एक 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 यानी एक तारीख पहला महीना और सन एक, वहीं से हम तारीख की शुरुआत मानते हैं। सन एक की बात करते हैं तो एक दो, एक दो, तीन चार, फिर चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, हज़ार बढ़ता गया और आज 2020 चल रहा है। तो ईसा मसीह के जन्म के पूर्व की सभी तिथियों को हम ईसा पूर्व कहते हैं और यानी ईसा से पहले के रूप में मानी जाती है। इस पुस्तक में हम 2000 को अपना आरंभिक बिंदु मानते हुए वर्तमान से पूर्व की तिथियों का उल्लेख करेंगे। यानी कि 2000 तो चल रहा है, तब ईसा मसीह के बाद का जो समय, क्या ईसा के जन्म से पहले कुछ नहीं हुआ था? अब प्रश्न उठता है कि हम ईसा मसीह के जन्म की तारीख को मान के चल रहे हैं तो उससे पहले क्या कुछ हुआ नहीं था, यानी कि शुरुआत यहीं से हुई थी? तो ऐसा नहीं है। जो ईसा मसीह के जन्म से पूर्व के समय को हम ईसा पूर्व बोलते हैं, यानी ईसा से पहले का समय। इतिहास और तिथियां। अंग्रेजी में बीसी यानी हिंदी में ईसा पूर्व का तात्पर्य बिफोर क्राइस्ट ईसा पूर्व होता है। कभी-कभी तुम तिथियों से पहले एडी यानी हिंदी में ईस्वी लिखा पाती हो। यह एनो डोमिनी नामक दो लैटिन शब्दों से बना है तथा इसका तात्पर्य ईसा मसीह के जन्म से पूर्व है, यानी ईसा पूर्व। कभी-कभी एडी की जगह सीई तथा बीसी की जगह बी सी ई का प्रयोग होता है। सी ई अक्षरों का प्रयोग कॉमन एरा तथा बी सी ई का बिफोर कॉमन एरा के लिए होता है। इन शब्दों का प्रयोग इसलिए करते हैं क्योंकि विश्व के अधिकांश देशों में अब इस कैलेंडर का प्रयोग सामान्य हो गया। जैसे अभी देखेंगे कि 2020 एडी चल रहा है, यानी दो हिंदी में से कहेंगे 2020 ईस्वी। अब देखो हमारा देश कब आज़ाद हुआ था? उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो हम इसको हिंदी में कह सकते हैं उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में और इंग्लिश में कह सकते हैं उन्नीस सौ सैंतालीस एडी में। भारत में तिथियों के इस रूप का प्रयोग लगभग 200 वर्ष पूर्व आरंभ हुआ है, हुआ था। कभी-कभी अंग्रेजी के बीबीपी अक्षरों का प्रयोग होता है जिसका तात्पर्य बिफोर प्रेजेंट यानी वर्तमान से पहले है। अब हम देखेंगे कि जो हमा हम जिस कैलेंडर को फॉलो करते हैं वो शक संवत है, वो हमारा राष्ट्रीय कैलेंडर है जिसको कनिष्क ने बनवाया था। और उसके अलावा एक और आपने सुना होगा विक्रम संवत, उसको विक्रमादित्य ने बनवाया हो था। अब इसके आगे हम देखेंगे अन्यत्र। जैसा कि हमने पहले पढ़ा, अभिलेख कठोर सतहों पर उत्कीर्ण करवाए जाते हैं, यानी कठोर सतहों पे, पत्थरों पे, धातुओं पे। इनमें से कई अभिलेख कई सौ वर्ष पूर्व लिखे गए थे। सभी अभिलेखों और में लिपियों और भाषाओं का प्रयोग हुआ है। समय के साथ साथ अभिलेखों में प्रयुक्त भाषाओं तथा लिपियों में बहुत बदलाव आ चुका है, यानी पहले के भांति वो नहीं रही है, उसमें समय के साथ बदलाव हुआ है। विद्वान ये कैसे जान पाते हैं कि क्या लिखा था, इसका पता अज्ञात लिपि का अर्थ निकालने की एक प्रक्रिया द्वारा लगाया जा सकता है। इस प्रकार से अज्ञात लिपि को जानने के लिए एक प्रसिद्ध कहानी उत्तरी अफ्रीकी देश मिस्र से मिलती है। लगभग पाँच हजार वर्ष पूर्व यहाँ राजा रानी रहते थे। तो आप ये चित्र देखेंगे तो आपको इसमें पता चलेगा कि इतिहासकार होते थे, उन्होंने इसका मतलब ढूंढा, यानी एल का मतलब होता था इस लिपि में शेर, आई का मतलब होता था चाकू, पी का मतलब होता था स्क्वायर, के का मतलब होता था त्रिभुज के लिए। ऐसे ही कुछ चीज़ें मिली है जो सिंधु घाटी सभ्यता की है, जिसके अंदर भी हमें मिला है ब्रुस्टोफेडन लिपि। ये एक चित्रात्मक लिपि है, यानी इसमें चित्र बने हुए हैं, फिर भी आज भी लोग, आज भी लोगों को ये पहचान नहीं पाए हैं, इस लिपि के बारे में उनको ज़्यादा जानकारी नहीं हुई है। अब इसके आगे हम पढ़ते हैं। मिस्र के उत्तरी तट पर रेसोट्टो नामक एक कस्बा है। यहाँ से एक ऐसा उत्कीर्ण पत्थर मिला है जिस पर एक ही लेख तीन भिन्न भिन्न भाषाओं तथा लिपियों, जिसमें यूनानी तथा मिस्री लिपि के दो प्रकारों में है। कुछ विद्वान यूनानी भाषा पढ़ सकते थे। उन्होंने बताया कि यहाँ राजाओं तथा रानियों के नाम एक छोटे से फ्रेम में दिखाए गए हैं।
इसे कारतूस कहा जाता है। ध्यान से देखें, इसे क्या कहा जाता है? कारतूस कहा जाता है। इसके बाद कुछ विद्वानों ने यूनानी तथा मिस्री संकेतों को अगल बगल रखते हुए, यानी दोनों को साम, आमने सामने रखते हुए मिस्री अक्षरों के समानार्थक ध्वनियों की पहचान की। जैसा कि तुम देख सकते हो, यहाँ एल अक्षर के लिए शेर तथा ई अक्षर के लिए चिड़िया के चित्र बने हुए हैं। ये जो चित्र इसमें आप देखेंगे कि इसमें चित्रों का और संकेतों का प्रयोग किया गया है। एक बार जब उन्होंने ये जान लिया कि विभिन्न अक्षर किन के लिए प्रयुक्त हुए हैं तो वे आसानी से अन्य अभिलेखों को भी पढ़ने लगे। यानी कि उन्होंने एक बार इसका पता लगा लिया कि कैसे चित्रों के माध्यम से और संकेतों के माध्यम से इनको जाना जा सकता है, उनकी पहचान करने के बाद वे आसानी से इन्हें पढ़ने लगे। अब आप अगले पेज पे देखेंगे, तुम्हें एक पुरातत्वविद का साक्षात्कार लेना है। तुम उन पाँच प्रश्नों की एक सूची तैयार करो जिन्हें तुम पुरातत्वविद से पूछना चाहते हो। अब उसके बाद आप देखेंगे उपयोगी शब्द, जिसमें पहला है यात्रा, पांडुलिपि, अभिलेख, पुरातत्व, इतिहास का स्रोत, अज्ञात लिपि का अर्थ निकालना। अब इसके बाद आप देखेंगे कुछ महत्वपूर्ण तिथियाँ। कृषि का आरंभ आठ हजार वर्ष पूर्व। उसके बाद है सिंधु सभ्यता के प्रथम नगर सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व। गंगा घाटी के नगर मगध का बड़ा राज्य पच्चीस सौ वर्ष पूर्व, वर्तमान लगभग दो हजार वर्ष पूर्व। इसके बाद आओ याद करें, निम्नलिखित में से सुमेल करो। तो अब इसमें हम देखेंगे हमें इनका मिलान करना है। तो सबसे पहले देखेंगे कि जो नर्मदा घाटी है उस पर क्या हुआ था, आखेट यानी शिकार तथा संग्रहण। अब दूसरा है मगध। मगध क्या था? पहला बड़ा राज्य था। अब है गारो की पहाड़ियाँ, वहाँ पे क्या शुरू हुआ था? आरंभिक कृषि यानी गेहूँ की कृषि, जौ की कृषि कहाँ शुरू हुई थी? गारो की पहाड़ियों में। अब इसके बाद है सिंधु तथा इसकी सहायक नदियाँ, उसमें क्या था? प्रथम नगर, इसका आंसर होगा प्रथम नगर। अब है गंगा घाटी। अब गंगा घाटी कितने वर्ष पूर्व थी? पच्चीस सौ वर्ष पूर्व के नगर। आपको याद ही होगा कि मैंने आपको शुरुआत में पढ़ा कि गंगा जो गंगा नदी है उस पर पच्चीस सौ वर्ष पूर्व और सिंधु जो उसकी सहायक नदी है वो सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व थी। अब इसके बाद हम देखेंगे कि पांडुलिपियाँ तथा अभिलेख का एक अंतर बताना। तो जो पांडुलिपियाँ उसको हम मैन्युस्क्रिप्ट कहते हैं, ये हाथ से लिखी होती है, बुर्ज तथा ताड़पत्रों की छाल पे लिखी होती है। जो और अभिलेख होते हैं वो ठोस वस्तु पर लिखे जाते हैं और राजा महाराजा अपनी लड़ाइयों का लेखा जोखा इसमें रखते थे। तो आज आपका ये चैप्टर खत्म हो गया, कल से हम चैप्टर दो पढ़ेंगे।